Good morning students, class tenth, subject science और चैप्टर सेकंड। सेकंड चैप्टर में अपना नर्वस सिस्टम चल रहा था। नर्वस सिस्टम का एक छोटा सा टॉपिक बचा हुआ है और वो है फिजियोलॉजी ऑफ नर्व सिस्टम। तो फिजियोलॉजी ऑफ नर्व सिस्टम में क्या आता है, देखिए फिजियोलॉजी ऑफ नर्व सिस्टम में सबसे पहले हम बात करेंगे कि हमारे स्किन के अंदर हर स्किन के हर पार्ट में कुछ सेंसर्स होते हैं जिन्हें हम कहते हैं रिसिप्टर या सेंसर्स। तो उनके द्वारा सेंस को ग्रहण किया जाता है और सेंसरी नर्व्स के द्वारा इसे ब्रेन को इंटीग्रेशन के लिए भेज दिया जाता है। अब ब्रेन उसे इंटीग्रेट करके अपना जो निर्णय देता है, अपना जो आदेश देता है, वो मोटर नर्व्स के द्वारा इफेक्टर्स, इफेक्टर क्या होते हैं, मसल्स होती हैं, उन मसल्स को भेज देता है। तो मतलब ये जो एक प्रोसेस है पूरी, ये प्रोसेस क्या कहलाएगी, फिजियोलॉजी ऑफ नर्व सिस्टम। अब नीचे कुछ खास बातें लिखी हुई हैं। नीचे लिखा हुआ है कि इसके अंदर इस फिजियोलॉजी में जो चीज़ें यूज हुई हैं, क्या क्या यूज हुई है, सेंसरी नर्व्स यूज हुई है, मोटर नर्व्स यूज हुई है, ये सब पीएनएस का हिस्सा है। जबकि ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड किसका हिस्सा है, सीएनएस का हिस्सा है। तो स्टूडेंट्स, इस छोटे से टॉपिक के साथ ही आपका नर्वस सिस्टम कंप्लीट होता है। और इसके बाद हम जो नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं वो टॉपिक है आपका endocrine system. Endocrine system, endocrine system को हम क्या कहेंगे, मतलब हार्मोन्स वाला जो सिस्टम है वो सिस्टम स्टार्ट हो रहा है। तो देखिए क्या है ये, endocrine system includes endocrine glands and their secretions called hormone. Hormones कहलाते हैं। मतलब एंडोक्राइन सिस्टम क्या होता है, एंडोक्राइन सिस्टम वो होते हैं, एंडोक्राइन सिस्टम वो सिस्टम है जिसके अंदर एंडोक्राइन ग्लैंड्स आती हैं और साथ में उनके सिक्रेशंस आते हैं, मतलब हार्मोन्स आते हैं। Hormones are chemical messengers. Hormones क्या होते हैं, केमिकल मैसेंजर्स होते हैं, मतलब वो एक जगह से दूसरी जगह मैसेंजर का काम करते हैं, मैसेज पहुंचाने का काम करते हैं। Of the body that transforms informations from one tissue to another, जो एक टिश्यू से दूसरे टिश्यू के लिए इंफॉर्मेशंस को ट्रांसफर करने का काम करते हैं। उसके बाद आती है एंडोक्राइन ग्लैंड्स क्या हैं। देखिए ग्लैंड्स नॉर्मली दो प्रकार के होते हैं, एंडोक्राइन और एक्सोक्राइन। तो यहाँ पर हम एंडोक्राइन पढ़ेंगे। एंडोक्राइन ग्लैंड्स क्या हैं, these glands pour their secretions directly into the blood, मतलब वो ग्लैंड्स जो अपना सिक्रेशन सीधे ब्लड में छोड़ती है आर कॉल्ड एंडोक्राइन ग्लैंड्स, वो एंडोक्राइन ग्लैंड्स कहलाती हैं। These secretions reach their target through the blood, मतलब वो जो सिक्रेशन जो ब्लड में छोड़े गए हैं वो अपने टारगेट तक कैसे पहुंचेंगे, अपने टारगेट तक पहुंचेंगे किसके द्वारा, ब्लड के द्वारा। तो ये था एंडोक्राइन सिस्टम्स। इस एंडोक्राइन सिस्टम में एक छोटी सी मेन चीज़ जो है वो और रह जाती है, और वो रह जाती है सभी प्रकार के ग्लैंड्स और देयर सिक्रेशंस, जो हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। इस वीडियो में एक छोटा सा टॉपिक और पढ़ लेते हैं, पिट्यूटरी वाले ग्लैंड्स। पिट्यूटरी ग्लैंड्स के जो सिक्रेशंस हैं उनके बारे में पढ़ेंगे। तो हार्मोन ऑफ पिट्यूटरी ग्लैंड्स में देखिए ग्रोथ हार्मोन होता है। इसमें लगभग कितने प्रकार के, लगभग 10 से 11 प्रकार के हार्मोन्स पाए जाते हैं और उनके नाम हम इसमें पढ़ेंगे। ग्रोथ हार्मोन, आ, उसके बाद आता है ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन, उसके बाद आता है एड्रीनो, एड्रीनोकोर्टिक कोर्टिपिक, एड्रीनो कोर्टिकोट्रोपिक, एड्रीनोकोर्टिकोट्रोपिक हार्मोन्स। जो सॉरी इसमें थोड़ा सा पढ़ने में दिक्कत हो रही थी, एडिनो कोर्टिकोट्रोपिक हार्मोन। उसके बाद है फोलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन, उसके बाद आता है ऑक्सीटोसिन, और उसके बाद है प्रोलैक्टिन, उसके बाद है थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन, उसके बाद है गोनेडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन, उसके बाद आता है मेलिनोसाइट स्टिमुलेटिंग हार्मोन, और फिर लास्ट में आता है थायरो, थायरोपिन रिलीजिंग, सॉरी एक बार ध्यान से देख लेते हैं, इसमें दिखने में थोड़ी दिक्कत होती है, थायरोट्रोपिन, थायरोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन। तो स्टूडेंट्स ये करीबन 10 प्रकार के हार्मोन हैं, आ, काउंट कर लेना एक बार, 10 से 11 होते हैं। तो ये जो हार्मोन है ये पिट्यूटरी ग्लैंड के द्वारा, पिट्यूटरी ग्लैंड के द्वारा रिलीज होते हैं और इनको सम्मिलित रूप से पिट्यूटराइन हार्मोन के नाम से जाना जाता है। तो इसके बाद हम बात करेंगे, आ, एक खास प्रकार का क्वेश्चन और है आपके इस बुक में, इस सेकंड चैप्टर में, और वो क्वेश्चन में आता है कि डायबिटीज़ डिजीज़ जो है उसके टू टाइप्स के नाम लिखो। तो डायबिटीज़ के टू टाइप्स होते हैं, एक तो होता है डायबिटीज़ मेलिटस और दूसरा होता है डायबिटीज़ इंसिपिडस। तो मेलिटस क्या होता है, ये इंसुलिन शुगर, शुगर इसमें शुगर से संबंधित है ये इनपिडस, सॉरी मेलिका, मेलिटस जो है वो, वो है मेलि, डायबिटीज़ मेलिटस जो है वो इंसुलिन मतलब शुगर, मतलब ब्लड में शुगर की मात्रा ज़्यादा हो जाती है तो उस, उस डिजीज़ को क्या कहेंगे हम, डायबिटीज़ मेलिटस। जबकि डायबिटीज़ इंसिपिडस जो है वो यूरिन संबंधी रोग है जिसमें यूरिनेशन ज़्यादा होता है, मतलब बार बार टॉयलेट जाता है पेशेंट। तो ये क्वेश्चन है जो लगभग एक नंबर का आता रहता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो स्टूडेंट्स अब इस चैप्टर का एक, एक खास इंपॉर्टेंट टॉपिक बच गया और वो टॉपिक है endocrine glands, their hormones and their functions, जो हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ाएंगे। तब तक के लिए आ, मैं आशा करता हूँ कि आप लोगों को आज पढ़ाया हुआ आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। आप इसे लर्न करेंगे, राइट करेंगे। Thank you and God bless you.